हर आंदोलन का अपना एक इतिहास होता है, उसकी एक परंपरा होती है और उसमें सबसे बड़ी ताकतवर जो चीज़ होती है वो नारे होते हैं। हर आंदोलन अपना एक नारा गढ़ता है। हमारे साथ इस वक्त के के शुक्ला खड़े हैं। आप इनके चेहरे से इनकी उम्र का अंदाज़ा लगा सकते हैं। उम्र करीब करीब पचासी साल है और इन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर, यानी Emergency के पहले के हालात से लेकर आज तक के हालात देखे हैं। उस समय ही नहीं, आज भी एक नारा लगाया जाता है, गद्दारों की तीन दवाई, लत्तम जुत्तम और पिटाई। हम के के शुक्ला से आज जानेंगे कि इस नारे का असल में जन्म कब हुआ, कब यह नारा पॉपुलर हुआ और कैसे बना। जी शुक्ला जी बताइएगा।
छः दिसंबर उन्नीस सौ को यहाँ उत्तर प्रदेश के अंदर स्टेट एम्प्लॉइज की एक ऐतिहासिक हड़ताल शुरू हुई और वो ऐतिहासिक हड़ताल बासठ दिन तक चली और उस बासठ दिन की हड़ताल में उस समय की कांग्रेस की सरकार सुचेता कृपलानी मुख्यमंत्री थी, उन्होंने दमन के सारे रास्ते अपनाए।
हम्म, कैमरे में
यहाँ तक कि हज़ारों, दसियों हज़ार लोग बर्खास्त किए गए, दसियों हज़ार लोग जेलों में गए, दसियों हज़ार लोग जो है उस समय पर उनके वारंट कटे, कुर्की जब्तियाँ हुई। इसके बावजूद कर्मचारी टूटे नहीं और वो लगातार अपना संघर्ष और तीव्र करते जा रहे थे और जन समर्थन भी उनको मिलता जा रहा था। और एक खा एक खासियत और थी, उस समय पर भी उस समर्थन के पीछे वामपंथियों का एक बड़ा रोल था, चल रहा था वो।
बड़ा रोल था
और पचासवें दिन, जब आंदोलन के पचास दिन हो गए, तो पचासवें दिन सरकार ने हमारे जो आठ कर्म, आठ नेताओं का विंग था, उस विंग में से चार नेताओं को उन्होंने तोड़ लिया, खरीद लिया।
जी, मतलब खरीद लिया या तोड़ लिया जी।
हाँ, जिस तरीके से भी किया हो उन्होंने उसको वो कर लिया और ये ऐलान करवा दिया उस समय पर रेडियो से कि हम हड़ताल वापस ले रहे हैं, बिना शर्त हड़ताल वापस ले रहे हैं। और उस समय पर आम कर्मचारियों के अंदर एक बड़ा रोष और गुस्से की भावना फैली और ये इसके उसके ऊपर उन्होंने अपने आपस में ही हर जगह पर एक एक उन्होंने निर्णय लिया कि अब चाहे कोई भी नेता, बड़े से बड़ा नेता भी अगर सरकार खरीद लेती है और उनको तोड़ लेती है, तो हमारी अब हमारा नेता जो हमारी डिमांड है, हमारी मांग है, केंद्र प्रांत महंगाई भत्ता एक हो, वो केंद्र प्रांत महंगाई भत्ता ही जब तक एक नहीं होगा हमारा आंदोलन वापस नहीं होगा।
हम्म,
ये उनका वो हुआ। और उसी समय पर उन्होंने तीन एक नारा दिया, गद्दारों की है तीन दवाई, लत्तम जुत्तम और पिटाई।
नारा
और शुरू हो गया जहाँ जहाँ पर जो नेता मिला भीड़ ने घेर करके उनको मारना पीटना शुरू किया। और लेकिन ये रहा कि मर्यादा में रह करके उनकी पिटाई शुरू की गई ताकि ये ना हो। और उसका नतीजा निकला कि बासठ दिन के बाद हम लोग पूरी तरीके से जीत करके उस आंदोलन को ख़त्म किया और उसी समय से एक नया युग शुरू हो गया। कांग्रेस का जो सूरत कभी अस्त नहीं होता था, उसका अस्त होना शुरू हो गया। पहली मर्तबा उत्तर प्रदेश के अंदर संवित की सरकार बनी। हिंदुस्तान में जब जबकि कांग्रेस का पूरा सूरज कभी डूबता नहीं था, डंका बजता था।
डंका बजता था। जी।
पहली मर्तबा उत्तर प्रदेश की सरकार गिरी, यहाँ संवित सरकार बनी, जिसमें चार चार मंत्रियों में से हाँ हमारे भी दो मंत्री कम्युनिस्ट पार्टी के झारखंडे राय और रुस्तम सैटीन, जो झारखंडे राय के पास खाद्य विभाग था और रुस्तम सैटीन के पास गृह विभाग था।
अच्छा, ये जो नारा दिया गया था गद्दारों की तीन दवाई, लत्तम जुत्तम और कुटाई, इसके बाद जो सबसे बड़ी चीज जो जीत हासिल की थी वो भत्ता की समानता थी।
हाँ, केंद्र प्रांत महंगाई भत्ता, एक हाँ एक, एक ही नारा था, पहले नहीं था।
पहले नहीं था ये।
पहले तो असमानता थी, पहले असमानता थी, उनका भत्ता ज़्यादा था और हमारा भत्ता कम था,
ओ अच्छा, मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट के नौकरी करते थे उनकी भत्ता ज़्यादा था।
भत्ता ज़्यादा था और काम एक ही जैसा होता था।
जी,
सम वही वही इक्वल <laughs> वर्क और इक्वल पे का नारा दे करके उन्होंने शुरुआत की।
ये एक बड़ी जीत हासिल।
हाँ हाँ कि समान कार्य के लिए समान वेतन, वो आज भी उसका वो चल रहा है।
जी,
तो ये एक जीत बड़ी भारी शुरू हुई और उसी नारे का महत्व ये रहा कि एक नया जोश पैदा हुआ और वो हमारी जीत और सफल हुआ।
वो वो आज भी नारे लगाए जाते हैं।
आज भी नारे लगाए जा रहे हैं, बल्कि एक नारा हमने इसी कमरे में बनाया जिसको सपा के लोगों ने हड़प लिया है।
हाँ। जी, खदेड़ा होबे।
हाँ, ये उस हाँ खदेड़ा होई, हाँ उत्तर प्रदेश खड़ा वो तो था वहाँ खेला हो बंगाल में, लेकिन यहाँ पर खदेड़ा होई, खदेड़ो इनको, हाँ, खदेड़ा जाए।
होई। खेला होबे, हाँ जी। देखा आपने अभी के के शुक्ला ने बताया कि कैसे एक आंदोलन जो उन्नीस सौ सड़सठ में शुरू हुआ कर्मचारियों के भत्ते को लेकर, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी और राज्य सरकार के कर्मचारियों के भत्ते अलग-अलग थे। इस आंदोलन के बाद एक हुआ और उस आंदोलन से जो एक नारा उपजा जो आज भी लगाते हैं लोग, गद्दारों की तीन दवाई, लत्तम जुत्तम और पिटाई। जाहिर तौर पर इस तरह के इतिहास और परंपराएं ही जन आंदोलनों और लोकतंत्र दोनों को मजबूत करती हैं, जिसकी बदौलत हम और आप आज बोल पा रहे हैं, कुछ कह पा रहे हैं, अधिकार हासिल की लड़ाइयाँ लड़ पा रहे हैं। धन्यवाद। न गोदी मीडिया, न विरोधी मीडिया, न इसकी मीडिया, न उसकी मीडिया, हम हैं जनता की मीडिया, जनज्वार। जनज्वार की हर खबर को जन जन तक पहुंचाने के लिए फेसबुक पेज को फॉलो करें, शेयर करें।